दोस्तों नमस्कार बिहार में जैसे जैसे चुनाव नजदीक आते जा रहा है वैसे वैसे सरकार की तरफ से पल्मूख एलान नहीं नहीं सोगाते और करोरों का पैकेज दिया जा रहा है खेर और एक कर्वी सच आपको ये भी बता दे कि चुनाव से पहले नेता आपकी चर्णों में और चुनाव के बाद आप नेता की चर्णों में ये फैक्ट है ये सच है और एक बहुत बढ़ा कर्वी सच है अब आते हैं मुद्दे पर मुद्दा ये कि अपकी बार की जो चुनाव होने वाला है वो तो आप देखी रहें टकर बहुत बढ़ा टकर इस बार देखने को मिलेगा अगामी विधान सवा चुनाव में और इस बार ये भी देखने वाली बात होगी कि इस बार की चुनाव मैं से शिक्षा व्यस्ता चिकिस्णा व्यस्ता स्वरक बिजली और सबसे बढ़ा यह कि बेरोज़कार का मुद्ड ट्रेंड कर रहा है यह सबसे बढ़ा है बेरोजकार का क्योंकि जिस तरह से एक तरफ पलामंत्री नरेन्द्र मोदी का जर्मदीन हो और बधाई मिल रहा हो सोशल मीडिया से लेकर न्यू चैनलों पर और एक तरफ बिरोजगारी का मुद्दा ट्रेंड कर रहा हो तो आप क्या कहेंगे आप तो यही कहेंगे वेबसाइट का क्या नामे बता है www.birozgarihatau.com यह उनका कहने का मतलब है कि आप हमको मुख्यमंत्री बना देजये भाईया समझे हम भाईया रोजगार आपको देंगे नौकरी देंगे आपके घर-परिवार की जो खर्च है वो हम अपने सर पर ले लेगे यह उनका कहना है कि हम, हमको आप मुख्यमंतरी बना देजी हम आपको जो आपका जो टिंसन है। वो दूर करतेंगे वो उनका कहना है आप उनको जो कह लिए है युवा मसीया कह लिए और युवा के लिए सोचने वाला आदर्श व्यक्ति कह लिए जो कह लिए क्योंकि यही तो हमारा देश की खुशुर्ति है कि सभी लोगों को अपना-पक्ष रखने का अपना-पक्ष कहने का पूर्ण रुपेन सोतंदरता है और वो कुछ भी कह सकते हैं दफा से मुख्यमंत्री जो है वो बिहार के नितिश कुमार है और ऐसे में बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा वो ट्रेंड कर रहा है तो ये कहीं ने कहीं मुख्यमंत्री पर एफेक्ट मुख्यमंत्री नितिश कुमार पर ये एफेक्ट डाल सकता है अगामी शुनाओं म झाल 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 झाल